नमस्कार, MCU Darshan के दर्शकों और रेडियो कर्मवीर के श्रोताओं को मैं नमस्कार करता हूं, हार्दिक स्वागत करता हूं। MCU Darshan द्वारा शुरू की गई टॉक शो श्रृंखला में आज हमारे बीच में देश की एक बहुत जानी मानी बहुत बड़ी हस्ती उपस्थित है, जिनसे हम चर्चा करेंगे, बातचीत करेंगे। आप हैं Dr. Sachchidanand Joshi. डॉक्टर जोशी वर्तमान में इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र के निदेशक हैं और उसके अलावा आप कुशाभाऊ ठाकरे विश्वविद्यालय के कुलपति रहे हैं, माखनलाल चतुर्वेदी विश्वविद्यालय के अनेक वर्षों तक कुल सचिव रहे हैं। बहुत अच्छे लेखक हैं, उत्तम वक्ता हैं, कला मर्मज्ञ हैं, कला और संस्कृति के अध्येता हैं। चूँकि माखनलाल विश्वविद्यालय में आपका बहुत लंबे अरसे तक काम रहा है, इसलिए हम पहले अपनी बातचीत की शुरुआत आपके माखनलाल के अनुभव से ही करना चाहेंगे। और सर का आप सबकी ओर से स्वागत करता हूँ। सर बहुत बहुत नमस्कार, स्वागत है आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद गिरीश जी, आपने बड़ा अच्छा परिचय दिया उसके लिए।
जी जी जी। वैसे मैं परिचय आपका छोटा ही दे पाया हूँ, जैसे मैंने कहा ये तो टिप ऑफ आइसबर्ग है। सर के बारे में अगर कहा जाए तो बहुत कुछ कहा जा सकता है, लेकिन चूँकि समय कम है इसलिए हम बातचीत सीधे शुरू करते हैं। सर, आपका माखनलाल चतुर्वेदी विश्वविद्यालय में बहुत लंबा कार्यकाल रहा है। मुझे लगता है आप 92 से आप जुड़े और 2005 तक आप कुल सचिव के रूप में माखनलाल में आपने बहुत लंबा अरसा आपने बिताया है। तो मैं चाहता हूं कि आप हमारे दर्शकों को, हमारे श्रोताओं को आपके इन अनुभव, जो तेरह वर्ष के अनुभव थे, उसकी कुछ यादें जो आपके जहन में आज भी ताज़ा होंगी, ऐसी साझा करें।
ये अगर आपने जैसा अभी कहा ना कि बात करेंगे तो पूरा दिन निकल जाएगा, तो मुझे लगता है कि मैं इस विश्वविद्यालय के बारे में बात करूं तो मैं कई दिनों तक बात कर सकता हूं, सिर्फ एक दिन नहीं, कई दिनों तक बात कर सकता हूं।
जी जी। जी जी जी। बिल्कुल
वो इसलिए क्योंकि जब मैं इस विश्वविद्यालय में आया तो ये विश्वविद्यालय बिल्कुल आरंभिक अवस्था में था।
जी।
इसकी स्थापना 1990 में हुई और मैं उन्नीस सौ बानवे में इससे जुड़ा।
जी।
तब यहाँ के पहले बैच की परीक्षा होनी थी और जब मैंने साक्षात्कार दिया था तब ये स्वामी दयानंद नगर के एक बंगले में चला करता था और वहाँ से उन दो कमरों के, तीन कमरों के विश्वविद्यालय से फिर ये त्रिलंगा में आया, त्रिलंगा से फिर ये महाराणा प्रताप नगर के अपने परिसर में आया और इसकी बहुत लंबी कहानी है, लेकिन बहुत सारी यादें इसकी जुड़ी हुई हैं। आज जब हम इस विश्वविद्यालय को देखते हैं जो कि सारे संसाधनों से परिपूर्ण है, बहुत अच्छा यहाँ का परिसर है, बहुत अच्छी फैकल्टी है, बहुत सारे अच्छे श्रेष्ठतम शिक्षक हैं और सारी की सारी सुविधाएं जो एक एक बहुत अच्छे मीडिया संस्थान को मिल सकती हैं वो सब यहाँ पे हैं। लेकिन जब आरंभिक अवस्था थी इसकी, और हम सब जानते हैं किसी भी संस्था के आरंभिक दौर में बहुत परेशानियाँ होती हैं, तो उन आरंभिक दौर में हमने कैसे एक साथ एकजुट रहकर इस संस्था को बचाने के लिए और बनाने के लिए प्रयास किया, उसकी बहुत सारी कहानियाँ हैं, एक दो नहीं अनेकों कहानियाँ हैं।
तो मैं पता नहीं कहाँ से शुरू करूँगा और कहाँ ख़त्म करूँगा, लेकिन मुझे अभी भी याद आता है कि कैसे हम जब पहले बैच की परीक्षा ले रहे थे और कैसे जब उन विद्यार्थियों के लिए और हम सब के लिए एक बहुत नया सा अनुभव था, तो हमने उस परीक्षा की पूरी गंभीरता को बनाए रखते हुए भी कैसे उन विद्यार्थियों के साथ साक्षात्कार किया और कैसे उनके साथ हिल-डुल कर मिलजुल कर काम किया। आपको बहुत आश्चर्य होगा जान के कि पहले बैच के विद्यार्थी जो हैं आज भी जब मिलते हैं तो उनके साथ जो अपनत्व है, जो एक घनिष्ठता है संबंधों की, ऊष्मा है, वो जब देखते हैं तो हम बहुत अधिक द्रवित हो जाते हैं। तो ये एक पूरा एक परिवार, जो एक विश्वविद्यालय आज इतने बड़े स्वरूप में है, एक पूरा एक परिवार है। तो इसकी बहुत सारी बातें, कुछ खट्टी थोड़ी सी हैं भी कुछ, लेकिन बहुत सारी मीठी यादें भी हैं। तो इसलिए मुझे लगता है कि माखनलाल चतुर्वेदी विश्वविद्यालय को अगर कोई जाने समझे तो वो ये समझ सकता है कि कैसे यहाँ के लोगों के परिश्रम से, मेहनत से, समर्पण से ये संस्था आज वहाँ पहुँची है कि आज ये एशिया में अपना नाम कर रही है। तो इतनी ही बात मैं अभी।
जी जी सर। आ, वर्तमान में आपके पास में जो दायित्व है इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र के सदस्य सचिव का, उस नाते चूँकि कला के क्षेत्र में आपकी अभिरुचि पहले से ही रही है, तो मेरी जानकारी में है कि जो नया संसद भवन बना, उस नए संसद भवन में जो कलाकृतियाँ, उसकी परिकल्पना से लेकर उसकी योजना, उसके क्रियान्वयन तक आपने बहुत बड़ी भूमिका निभाई है। तो मैं चाहूँगा कि उस भूमिका में जो आपके अनुभव हैं वो अनुभव आप हमारे दर्शकों श्रोताओं के लिए साझा करें।
हाँ, वो एक बहुत नया और अलग सा काम था, चुनौतीपूर्ण काम था। कला में मेरी अभिरुचि थी, मैं, मैं थिएटर का आदमी हूँ, रंगमंच का व्यक्ति हूँ, उस नाते से कलात्मक अभिरुचि थी। अकादमिक जगत में काम किया इसलिए अकादमिक अभिरुचि थी, इसलिए इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र में सदस्य सचिव के तौर पर मैंने काम करना प्रारंभ किया। जब ये नया संसद भवन बन रहा था तो वहाँ पर संसद भवन की दीवारों पर क्या चित्र हों या क्या कलाकृतियाँ हों, इसको लेकर बहुत विचार मंथन हो रहा था। तब माननीय प्रधानमंत्री जी ने जो आर्किटेक्ट थे उनको ये निर्देश दिया कि इस पर हम कैसे भारत की पूरी की पूरी संस्कृति, भारत की पूरी की पूरी परंपरा, सभ्यता को दिखा सकते हैं, जो कि किसी भी एक विशेष वर्ग, विशेष समाज, विशेष विचार, विशेष मत पंथ को नहीं, बल्कि भारत की पूरी एकात्मता को प्रदर्शित करती हो। तो ये काम बड़ा कठिन था और जो निश्चित तौर पर कई लोगों से प्रस्ताव मांगे गए थे, लेकिन अंततः ये तय हुआ कि ये काम भारत सरकार का संस्कृति मंत्रालय करेगा। और जब ये संस्कृति मंत्रालय करेगा ये बात तय हुई तो ये काम हमारे ऊपर आ गया, क्योंकि उसके कुछ दिन पहले ही हमने कला केंद्र का जो भवन था वो जो मानसिंह रोड पर था, जो कि 25 एकड़ में फैला हुआ परिसर था, उससे हमने जनपथ होटल में शिफ्ट किया था। और जिस तरह से हमने जनपथ होटल में शिफ्ट किया और जिस तरह से हमने जनपथ होटल को एक तरह से नए स्वरूप में लाया, तो वो पूरे जगह पे कम से कम सांस्कृतिक जगत में चर्चा का विषय बना। तो इसलिए ऐसा शायद हो सकता है कि उनको लगा हो कि ये लोग कर सकते हैं। पर जब हमने पहला प्रस्तुतिकरण दिया, और मुझे अभी भी याद है कि लगभग ढाई घंटे हमने माननीय प्रधानमंत्री जी के सामने प्रस्तुतिकरण दिया था, और पूरे के पूरे ढाई घंटे उन्होंने बहुत बहुत ही बारीकी से उसको देखा और उसके बाद एक ही शब्द कहा कि बस अब इसको कर डालिए।
जी जी जी। क्या बात।
तो वो हमारे लिए मतलब एक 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 परीक्षा से सफलता भी थी, लेकिन आगे बड़ी परीक्षा थी कि कर डालिए मतलब क्या कर डालिए।
जी जी।
सारी चुनौतियाँ हुई, उन चुनौतियों के बीच में से हम लोगों ने रास्ता निकाला। आप समझिए कि एक तरफ वो बिल्डिंग बन रही है, भवन बन रहा है, आपको जब दीवारें पता ही नहीं है कि कैसी होने वाली हैं, तब ये कल्पना करना कि उस दीवार पर क्या कलाकृति लगे, ये चुनौती थी।
जी जी जी। बहुत बड़ी चुनौती।
हमने जो आज जो नया संसद भवन आप देखते हैं, हमने उसको तब देखा जब इसके कॉलम खड़े हो रहे थे, और तब से हमने इसकी जो पूरी की पूरी कला की परिकल्पना थी वो की।
जी।
दिन रात एक किया। हमारा अपना अनुभव बहुत सीमित था, लेकिन देश के कई विशेषज्ञ, कम से कम सौ से ज़्यादा विशेषज्ञों से हमने सलाह की होगी, क्योंकि हमें सिर्फ कलाकृतियाँ दिखानी नहीं थी, कलाकृतियों का जो जस्टिफिकेशन है वो भी बताना था, ताकि उसमें कहीं कोई विवाद ना आए।
जी जी। जी जी।
और आप देखेंगे कि आज कम से कम उस काम को पूरा करके दो साल हो रहे हैं, अभी तक कलाकृतियों को लेके कहीं कोई विवाद नहीं आया है।
जी बिल्कुल।
तो वो अपने आप में एक बहुत ही अद्भुत अनुभव था, और उसमें भारत की झांकी थी और भारत के कला वैविध्य की, भारत के सांस्कृतिक वैविध्य की, सनातन परंपरा की, भारत की जो लगातार कई वर्षों तक चली आ रही सभ्यता की जानकारी थी। और उसमें एक सबसे बड़ी विशेष बात यह है जो माननीय प्रधानमंत्री जी ने कहा था कि इसमें हमारे जो ज़मीन से जुड़े हुए लोग हैं उनका प्रतिनिधित्व होना चाहिए।
ओ जी।
तो सब सभी कलाकृतियों में प्रायः प्रायः हमने कोशिश की है कि बहुत बड़े नामी गिरामी कलाकार नहीं हैं, वो सब मेहनती कलाकार हैं, अपने कौशल से प्रभावित करने वाले लोग हैं, लेकिन वो उस नाम के वाले लोग नहीं हैं जो जो होता है ना कि बहुत बड़े नाम, वो नहीं, बिल्कुल ज़मीन से जुड़े हुए लोग हैं।
जी जी। जी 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 जी।
बल्कि आपको आश्चर्य होगा, पूरे संसद के जो केंद्रीय कक्ष है वहाँ पर एक दीवार है, वहाँ पर माननीय प्रधानमंत्री जी ने कहा था कि क्या हम यहाँ पर हम ऐसा कुछ दिखा सकते हैं कि जो हमारी माताएं बहनें घर में जो काम करती हैं, कलाकृतियाँ करती हैं, उसका कहीं प्रतिनिधित्व हो सके। तो हमने वहाँ पर एक पूरी की पूरी दीवार क्रिएट की है जिसका नाम दिया है जन जननी जन्मभूमि, और उसमें देश की पचहत्तर महिला कलाकार, बिल्कुल ज़मीन से जुड़ी हुई महिला कलाकारों ने पचहत्तर तरह की तरह की कलाकृतियाँ एक पूरी दीवार पर प्रस्तुत की हैं, और वो पूरी की पूरी दीवार जो है वो बायोडिग्रेडेबल मटेरियल से बनी है।
क्या बात है। जी जी। वाह वाह। बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर। ओहो, क्या बात है। पर्यावरण का पूरा ध्यान रखा आपने।
तो ये पर्यावरण का पूरा ध्यान।
जी जी जी।
ऐसे कई प्रयोग वहाँ पर हमने किए हैं। बहुत अच्छी बात यह है कि प्रयोग करने की स्वतंत्रता थी। और अब जब आप सोचें कि देश के शीर्षस्थ व्यक्ति जब आपको मॉनिटर कर रहे हों तो निस्संदेह आपको श्रेष्ठतम ही देना पड़ता है, और उन्होंने हमारे से श्रेष्ठतम काम करवा लिया, ये एक बड़ी बात है।
जी जी, बहुत अच्छा। डॉक्टर जोशी का एक और आयाम है, आप जैसे मैंने परिचय में बताया था कि भारतीय शिक्षण मंडल के अखिल भारतीय अध्यक्ष भी हैं और आपके नेतृत्व में अभी जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति बनी है उसमें एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका मुझे लगता है कि आपने सुझाव के रूप में या उसकी प, उसको एक पूरा सुव्यवस्थित रूप से आकार देने में एक निभाई है। तो आपको क्या लगता है ये नई शिक्षा नीति या राष्ट्रीय शिक्षा नीति जो लागू हुई है, ये देश की शिक्षा व्यवस्था को, देश की शिक्षा पद्धति को या विद्यार्थियों के बीच में क्या किस प्रकार के परिवर्तन ला सकती है या लाने वाली है?
देखिए, भारतीय शिक्षण मंडल का जो उद्देश्य है वो शिक्षा में भारतीयता लाना।
जी
अब ये कहने को तो एक छोटा सा वाक्य है कि शिक्षा में भारतीयता लाना, लेकिन भारतीयता लाना यानी क्या करना, ये एक बहुत बड़ी बात होती है।
जी जी
एक तो बात है कि आप टेक्स्ट बदल दीजिए, किताबें बदल दीजिए, मटेरियल बदल दीजिए, लेकिन उससे बड़ी जो बात होती है, जो व्यापक बात होती है, वो होती है कि आपका मानस परिवर्तन, माइंडसेट चेंज करना, और वो बहुत ज़रूरी था।
जी
और आप जानते हैं कि 1835 से लेकर तो 2020 तक लगभग कोई भी ऐसी बात नहीं हुई जिससे ये साबित हो जाए कि हम उस औपनिवेशिक मानसिकता से मुक्त हुए हैं, हमारा मन डीकोलोनाइज हुआ है।
जी।
तो ये जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति का जो सबसे बड़ा मूल मंत्र है वो ये है कि डीकोलोनाइज करना, औपनिवेशिकता से मुक्ति देना। और इसीलिए चाहे वो हम अपनी इतिहास की बात करें, संस्कृति की बात करें, भाषा की बात करें, विज्ञान की बात करें, भूगोल की बात, किसी की भी बात करें, उसमें हमारा भारतीय परिवेश, भारतीय परिदृश्य, भारतीय दृष्टिकोण कैसे आ सकता है, इसकी बात करना है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति जो सबसे बड़ा बदलाव लाने वाली है या ला रही है, वो सबसे बड़ा बदलाव ये है कि हमारे अपने भारतीय विचारों में विश्वास पैदा करना। अभी तक आपने देखा है कि हम जब भी शोध भी करते हैं तो संदर्भ क्या देते हैं, हम विदेशी पुस्तकों का संदर्भ देते हैं, क्योंकि हमको लगता है कि भारत में ऐसी कोई प्रामाणिक बात हमने की ही नहीं है।
जी जी विदेशी जी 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 जी
दूसरी बात यह भी है कि हम ये भी समझते हैं कि हमारे प्राचीन ग्रंथों में ऐसा कुछ था ही नहीं जिसे हम कोट कर सकें।
है जी
तो ये कब लोगों को सम, समझ में आएगा कि ये भारतीय दृष्टिकोण से ये हमारे जो ग्रंथ हैं, उस ग्रंथ संपदा में वो सारी बातें लिखी गई हैं जो हमें आज लगती हैं कि आधुनिक हैं।
जी जी
ऐसा कोई भी तत्व हमारे प्राचीन ग्रंथ परंपरा में नहीं है जो छूट गया है, सब चीज़ें उन्होंने कवर की हैं।
जी
तो ये इतना जो विशाल परिदृश्य है वो विद्यार्थियों के सामने आए। अब आप देखिए कि पूरे देश में अलग-अलग विश्वविद्यालयों में भारतीय ज्ञान परंपरा को लेकर अलग से विभाग खुल रहे हैं।
जी जी जी
आपके माखनलाल चतुर्वेदी विश्वविद्यालय में भी अभी मैं देख के आया, आपने एक अलग से एक
जी मैं मैं यहाँ बताना चाहूँगा कि माननीय कुलगुरु जी के नेतृत्व में madhya pradesh में ये देश का पहला विश्वविद्यालय है जिसने राष्ट्रीय शिक्षा नीति लागू की।
लागू की है।
जी
हाँ, तो वही मैं कह रहा हूँ कि ये जो ये जो परिवर्तन है, ये परिवर्तन व्यापक है।
जी
भारतीय शिक्षण मंडल ने जब अपनी तरफ से एक प्रस्ताव दिया था, राष्ट्रीय शिक्षा नीति जब बन रही थी, उसका काफ़ी हद तक इसमें समावेश हुआ। बहुत सारी चर्चाओं में हम लोग वहाँ थे और हम निश्चित तौर पर ये मानते हैं कि एक सबसे बड़ी पहल होनी चाहिए कि हम अपने शिक्षकों में विश्वास जगाएं और शिक्षकों में आस्था जगाएं और विद्यार्थियों में आदर जगाएं।
जी। जी। क्या बात है,
ये तीनों चीज़ें जब होंगी तो निश्चित तौर पर हम राष्ट्रीय शिक्षा नीति को सही दृष्टि से अपने देश में लागू होता हुआ देख सकते हैं।
बहुत अच्छी बात आपने बताई, क्योंकि ये दोनों आयामों पर काम करने की आवश्यकता है, विद्यार्थी और शिक्षक दोनों। चूँकि आप संस्कृति, कला, इन सारे विषयों के मर्मज्ञ हैं ही, साथ में पत्रकारिता से भी जुड़े हुए हैं। आज अगर हम देखें तो पूरी दुनिया भारत की संस्कृति को जानने की बहुत ज़्यादा इच्छा दिखती है उनकी जानने के लिए। भारत की भी नई पीढ़ी जो है वो संस्कृति के बारे में अधिकाधिक जानना चाहती है। तो पत्रकारिता के विद्यार्थी खासकर जो संस्कृति को किस दृष्टि से देखें, संस्कृति को देखने के बाद उसका अध्ययन करने के बाद दुनिया को किस तरह से बताएं। आज चार आयाम अपने पास हैं, print media, electronic media, social media और मोजो का भी जमाना शुरू हो चुका है। तो चारों आयामों पे काम करने वाले जो प्रोफेशनल्स कहें, वो किस प्रकार से भारतीय संस्कृति का प्रचार प्रसार करने में अपना योगदान दे सकते हैं, इस विषय में थोड़ा सा प्रकाश डालें।
देखिए, एक तो सबसे पहले हमें संस्कृति को समझना होगा कि संस्कृति का मूल कंसेप्ट, संस्कृति की मूल अवधारणा क्या है।
जी। जी।
संस्कृति को समझना यानी सांस्कृतिक कार्यक्रम को समझना नहीं है।
जी जी।
तो ये जो हमारे मन में बड़ा भ्रम रहता है कि संस्कृति का कवरेज कम हो रहा है कि ज़्यादा हो रहा है, या जो हो रहा है वो क्या हो रहा है।
जी।
जैसे कॉलेज का एनुअल फंक्शन है और कॉलेज के एनुअल फंक्शन में रंगारंग कार्यक्रम हुआ तो आपने सांस्कृतिक कार्यक्रम का कवरेज कर लिया, यानी आपने संस्कृति का कवरेज कर लिया।
जी।
ऐसी बात नहीं है। दरअसल हम सबको ये बात समझनी चाहिए और शायद विद्यार्थियों को ये बात बहुत ज़रूरी समझ लेनी चाहिए कि भारत की जो मूल अवधारणा है या भारत का जो मूल परिचय है वो एक सांस्कृतिक अस्मिता का परिचय है। अगर आप, मैं बार बार इस वाक्य को कहता हूँ और पुनरावृत्ति होने के दोष के बावजूद इसको कहना चाहता हूँ कि जब आप विदेश जाते हैं और जब आप विदेश में जाकर अपना परिचय देते हैं कि आप भारत से आए हैं, तो सामने वाले की पहली प्रतिक्रिया क्या होती है? वो कभी नहीं कहता कि आप एक बहुत बड़ी साइंटिफिक पावर हैं या आप बहुत बड़ी इकोनॉमिक पावर हैं या आप बहुत बड़ी मिलिट्री पावर हैं।
ओके,
जो एक स्पॉन्टेनियस रिएक्शन है, India you have a great culture, यानी एक भारतीय के तौर पर मेरी पहचान क्या है, वो संस्कृति की पहचान है।
क्या बात है।
तो ये हमें समझना पड़ेगा कि जो हमारी अस्मिता है उस अस्मिता को हम कैसे अपने Media से परिलक्षित करते हैं। ज़रूरी नहीं कि आप सांस्कृतिक कार्यक्रम दिखाएं जब संस्कृति दिखेगी। आजकल बहुत सारे, जब आपने यूट्यूब का ज़माना और मोजो का ज़माना बताया, कई मैं यूट्यूब पर सीरियल देखता हूँ जिसमें हमारी स्वस्थ पारिवारिक परंपरा को दिखाते हैं, भाई बहन के रिश्ते कैसे सुंदर हो सकते हैं, माता पिता के रिश्ते कैसे सुंदर हो सकते हैं, आप अपने आस पड़ोस के साथ के लोगों के साथ कैसे व्यवहार करते हैं, वो भी तो संस्कृति है।
जी। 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 बिल्कुल।
अगर आप अपने बड़ों को सम्मान दे रहे हैं, बुजुर्गों को सम्मान दे रहे हैं, महत्वपूर्ण अवसरों पे बुज़ुर्गों से आशीर्वाद ले रहे हैं तो वो भी तो हमारे एक सांस्कृतिक परिवेश का अंग है।
संस्कृति। जी।
उन सब बातों को भी दिखाया जाना, उन सब बातों को भी बताया जाना, ये भी होना चाहिए। और एक बात मैं ज़रूर कहूँगा कि हमारे पास साधनों की अधिकता ज़रूर हो गई है, लेकिन उसके बावजूद जो विचार उसमें जाना चाहिए, जो नैरेटिव उसमें जाना चाहिए, वो शायद कहीं ना कहीं गलत जा रहा है, इसलिए समाज में थोड़ी सी विकृत मानसिकता पैदा हो रही है।
हम्म। जी।
उस विकृत मानसिकता को अगर रोकना है तो मुझे लगता है ये Media के जो हमारे सारे होनहार विद्यार्थी हैं वो यही बात कर सकते हैं कि जैसे हम हैं, जैसा परिवेश हमारा है, जिसको हम अच्छा समझते हैं और जो हमें हमारे परिवार में, पीढ़ियों में परंपरा से सिखाया बताया गया है, अगर हम उसी परिवेश का भी साक्षात्कार लोगों से कराएं तो भी एक अच्छी संस्कृति को बता सकते हैं।
जी। बता सकते, बहुत अच्छा। अब थोड़ा सा आ, सर के व्यक्तिगत आयाम पर मुड़ते हैं। आप इतना सब करने के बाद में एक शौक़ रखते हैं थिएटर करने का, तो चूँकि थिएटर भी आपका एक शौक़ है, आप अपनी अर्धांगिनी आदरणीय मालविका जी के साथ, मुझे जानकारी लगी कुछ एकल शो भी आप दोनों मिलकर करते हैं, तो उसके बारे में थोड़ा सा कुछ बताइए।
तो मैं कहता हूँ कि मैं मूलतः और अंततः रंगकर्मी हूँ, और मैं इसलिए ये कहता हूँ कि रंगमंच आपको सब करना सिखा देता है।
अच्छा, जी जी।
वैसे अगर आप देखें तो हम सब भी ज़िंदगी में नाटक ही करते हैं।
हाँ।
अभी आप ये जो मेरा इंटरव्यू ले रहे हैं तो ये कोई आपका मूल काम थोड़ी है, पर आप एक नाटक कर रहे हैं।
जी जी। बिल्कुल ठीक। <laughs>
जब आप शिक्षक होते हैं तो क्लास में जाते हैं, क्लास में जाते हैं तो क्या करते हैं, आप एक रोज़ एक नया नाटक रचते हैं, उसकी स्क्रिप्ट रहती है।
जी। बिल्कुल।
आप टीचर हैं और विद्यार्थी हैं, विद्यार्थी दर्शक नहीं है, वो भी आपके नाटक का हिस्सा है, और आप दोनों मिलकर उस दिन उस कक्षा में एक नए नाटक की सृष्टि करते हैं, क्योंकि वो एक आख्यान रहता है उस विशेष विषय का।
जी जी। जी।
तो इसलिए हम सब नाटक ही कर रहे हैं। मैं हमेशा मानता हूँ कि ये जो नाटक करना है ये आपको जीवन में किसी भी क्षण कुछ भी करने के लिए प्रेरणा देता है और शक्ति देता है।
जी।
जब मैं माखनलाल चतुर्वेदी विश्वविद्यालय में आया था तब लिटरली यहाँ कुछ नहीं था।
हम्म।
हमने अपने हाथ से चपड़ा खुद लगा के लिफाफे सील किए हैं, बावजूद इसके कि मैं यहाँ रजिस्ट्रार था।
ओहो।
मैंने अपने हाथ से सुतली से पेपर के गट्ठे बांधे हैं, ऑटो में पहुँचाए हैं, ट्रेन में दिए हैं।
जी जी जी। बांधे, जी जी। ओहो।
मुझे याद है अभी भी कि हमको कहीं पेपर पहुंचाने थे और हमारे पास कोई और विकल्प नहीं था, तो हमने अपने एक साथी को बोला कि तुम घर से आओ, खाना खाओ और सीधे स्टेशन पहुंच जाओ, तुम्हें पेपर मैं चलती ट्रेन में दूंगा। और लिटरली मैंने चलती ट्रेन में पेपर दिया है। ये भी सब किया। तो वो भी क्या है, वो सब किसी प्रशासन की किताब में नहीं बताया जाता, मैनेजमेंट की किताब में नहीं बताया जाता, लेकिन थिएटर में बताया जाता है कि जो परिस्थिति है उस परिस्थिति से आपको कैसे निपटना है।
जी जी जी। जी। हम्म। जी जी।
तो ये सबसे बड़ी सीख, सबसे बड़ी ट्रेनिंग यहाँ पर मिलती है। और दूसरी बड़ी ट्रेनिंग मिलती है वो है रोल प्ले। रोल प्ले यानी आज मैं रजिस्ट्रार हूँ, लेकिन मैं क्लर्क भी हूँ, मैं भृत्य भी हूँ, समय पड़ेगा तो मैं कुलपति भी हूँ।
जी। क्या बात है।
<laughs> तो क्यों है? क्योंकि हम रोल प्ले कर रहे हैं।
जी, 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 जी।
एक समय में एक जगह परीक्षा करानी थी और मेरे पास कोई व्यक्ति नहीं था और मुझे मालूम पड़ा कि वहाँ परीक्षा केंद्र में बड़ी परेशानियाँ हो रही हैं क्योंकि वहाँ पे प्रशासनिक दक्षता का व्यक्ति चाहिए।
जी। जी।
तो मैंने यहाँ के एक चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी को कहा कि तुम वहाँ जाओ और वहाँ परीक्षा संभालो, और उनसे कह दिया कि साहब फलाने साहब आ रहे हैं और वो आपकी परीक्षा के सुपरवाइज़र होंगे।
हम्म। जी।
तो वहाँ पूरे केंद्र में उनको लेके हड़कंप मच गया और उन्होंने बहुत अच्छे से परीक्षा कराई।
हम्म।
जब बाद में वो यहाँ आए, जो जिस केंद्र के लोग थे, तो बोले साहब आपने तो कैसे व्यक्ति को भेज दिया, वो तो आपके यहाँ अफसर भी नहीं है। मैंने कहा जब वो व्यक्ति वहाँ गया था तो वो यहाँ के महानिदेशक की पावर लेके गया था, तो उसका पद मत देखिए, वो महानिदेशक है।
हम्म। ओ, क्या बात है। <laughs> जी, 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 जी।
ये सब क्या है? दरअसल ये आपको दिखाता है कि जिस परिस्थिति में आपको काम करना है उस परिस्थिति में आप अपना श्रेष्ठतम कैसे दे सकते हैं।
हम्म, हम्म।
और ये मुझे नाटक ने सिखाया।
क्या बात। मुझे लगता है कि भारत की जो मूल आध्यात्मिक चेतना है वो जो सिखाती है कि साक्षी भाव से अपनी भूमिका इस संसार आपको निभाना है, उस दर्शन के सार को आपने अपने पूरे थिएटर के अनुभव से हमारे सामने व्यक्त किया है। बहुत ही सुंदर आपने।
एक और छोटा सा उदाहरण दे देता हूँ।
जी, जी।
मुझे रायपुर में एक नया विश्वविद्यालय स्थापित करने भेज दिया।
जी।
हम सब जानते हैं कि सरकारी विश्वविद्यालय होते हैं, कोई संसाधन ज़्यादा मिलते नहीं, और एक कागज़ है जिसमें लगा है कि आप इस विश्वविद्यालय के कुलपति हैं।
जी, जी।
एक ऐसी जगह पे मुझे क्लास लगानी पड़ी जो खेल के सामान की कब्रगाह थी, स्टेडियम के नीचे का कमरा था, इतना गंदा था, ख़राब था।
जी। हम्म, हम्म।
लेकिन हमने उसको तीन महीने में इतना ऐसा सुंदर बना दिया कि वो श्रेष्ठतम क्लासरूम्स के तौर पर शूट किया जाने लगा।
क्या बात है।
तो ये सिर्फ थिएटर करा सकता है।
जी।
जी।
बस एक अंतिम सवाल अब आपसे करूंगा कि माखनलाल चतुर्वेदी विश्वविद्यालय के विद्यार्थियों को आप क्या संदेश देना चाहेंगे?
मैं तो क्या संदेश दूंगा, ये सब बहुत अच्छे होनहार बच्चे हैं और बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। एक ही बात कहना चाहता हूँ, जिस काम के लिए आपका दिल, आपका मन गवारा न करे, वो काम कभी मत करना। और हमेशा ये सोचना कि देश आपको देख रहा है और देश आपसे बहुत अपेक्षा रखता है। तो इसलिए रात को जब आप अपने घर जाएं और आईने में अपना चेहरा देखें, तो जो चेहरा आपको दिखे वो आपको आश्वस्त करें कि नहीं, तुमने आज जो कुछ भी किया है अपने देश के लिए किया है।
सर बहुत बहुत धन्यवाद। MCU Darshan और रेडियो कर्मवीर की पूरी टीम की ओर से आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार। निश्चित अगली बार भी जब आपका पदार्पण होगा तो अलग-अलग विषय में आपसे चर्चा करेंगे, मार्गदर्शन करेंगे। इसी आशा के साथ मैं आप, आप सबसे विदा लेता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
बहुत धन्यवाद।